प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम न्यू एम्पायर्स एंड किंगडम्स के कुछ टॉपिक को बताने वाले हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। इसमें प्रशस्ति के बारे में मैंने बताया था। अब है हर्षवर्धन, हर्षवर्धन का कोर्ट पोइट कौन था? तो हर्षवर्धन का कोर्ट पोइट कौन था? बाणभट्ट। उसने लिखा हर्षचरित। हर्षचरित किसने लिखा है? हर्षचरित लिखा है बाणभट्ट ने, और 14 ईयर्स एगो ये लिखा गया था, संस्कृत में लिखा गया था। उसके बाद इस समय जो आर्मी थी, in the same way as the earlier rulers do, some of these kings maintain a well organised army containing chariots, elephants, cavalry and foot soldiers. ये चार तरह के सैनिक होते थे इस समय, गज सेना, रथ सेना, अ, अश्व सेना और पैदल सैनिक। There were some military leaders, ठीक है, with troops whenever they needed them. Assemblies इस समय होती थी साउदर्न किंगडम में, तो दो तरह की असेंबली होती थी, एक को सभा कहा जाता था, दूसरा को उर कहा जाता था। सभा जो होती थी वो ब्राह्मण जमींदारों की स-, का सम्मेलन होता था, उर जो होता था वो गैर ब्राह्मणों का सम्मेलन होता था। The Ur was a village assembly found in areas where the land owners were non Brahmans. Another assembly the Nagaram. Nagaram क्या था? Nagaram was an organisation of merchants. Nagaram was the organisation of merchants. These assemblies were probably controlled by rich and powerful landowners and merchants. Many of these local assemblies were in existence for centuries. पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? कांचीपुरम, ये याद रखना है। और अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास किसके दरबार में था? कालिदास था चंद्रगुप्त टू यानी विक्रमादित्य के दरबार में, और कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम लिखा है। इसमें, अ, शकुंतला और प्रेम कहानी है। इसमें किसके बारे में है? शकुंतला और राजा के बारे में है। और ये अंगूठी मिल जाती है एक मछुआरे को, क्योंकि उस अंगूठी को निगल लिया था एक मछली ने, तो मछुआरे को जब अंगूठी मिला तो वो राजा के पास गया। राजा तो राजा खुश हो गया, लेकिन राजा ने जो इनाम दिया तो <clears throat> उस इनाम को पुलिसमैन और ये।